स्मॉल स्केल business ओनर की सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या है, जिसकी वजह से उसको लाखों रुपए रिश्वत के रूप में देने पड़ जाते हैं बाद में। भाई वो घना तेज है, इसने बूढ़ों की चिलम भर रखी है। उनका शोरूम इनोग्रेट हुआ, नेक्स्ट डे एमसीडी वाले आए, शटर डाउन किया और सील लगा दिया। जितने भी लोग सोल प्रोप्राइटरशिप फर्म रन कर रहे हैं ना, उनमें से कई लोगों के पास आज भी Shop Establishment Certificate नहीं होगा। क्यों? क्योंकि सोल प्रोप्राइटरशिप में है क्या, एक एफिडेविट बनवाया, बैंक अकाउंट खुलाया, वही देके जीएसटी नंबर ले लिया, फर्म को रजिस्टर कर लिया, रजिस्टर्ड भी नहीं किया, आपका नाम हो गया फर्म का, जीएसटी नंबर हो गया, बैंक अकाउंट खुल गया, तो आपकी फर्म रजिस्टर्ड हो गई। लेकिन एक Shop Establishment Certificate होता है, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लाइसेंस। अगर आप किसी भी प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं तो मैन्युफैक्चरिंग, आपको लगता है कि फैक्ट्री लगा ली तो मैन्युफैक्चरिंग सेट हो गई। हर एक business को लेकर मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस मिलता है। अगर आप किसी भी इंडस्ट्रियल एरिया में जाते हैं तो वहां के कंप्लायंसेस को आपको पूरा करना होगा, नहीं तो कभी भी आपकी इंडस्ट्री पे कोई भी गाज गिर सकती है। उसके बाद MSME registration. हम में से बहुत सारे लोग ना सोचते हैं MSME का मतलब है medium micro and small enterprises या small medium and micro enterprises. हम थोड़ी इस लेवल पे हैं, पांच करोड़ का business है मेरा, तो आपको पता चलेगा कि बीस करोड़ तक भी लोग जो होते हैं वो MSME में ही आते हैं। अगर आप उतना भी नहीं कर रहे हैं तो सोचो आप उस लेवल पर नहीं पहुंचे जहां बीस करोड़ तक के लोग मुझे मिल सकते हैं। MSME Govt of India का एक सर्टिफिकेशन है जो फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, कोई पैसे नहीं लगते। W W W dot M S M E dot G O V dot in website पर आप जाओ और वहां पर फ्री में registration certificate निकाल लो अपना। अब बेनिफिट क्या होगा, आप जिस ऑर्गेनाइजेशन के पार्ट हैं आपको उस तरह की इंफॉर्मेशन मिलती रहेंगी और जितनी इंफॉर्मेशन मिलेगी उन इंफॉर्मेशन के आधार पर आपको उस तरह के लोग भी मिलेंगे। और आपको जान के आश्चर्य होगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और सामान्य व्यापारी के बीच में पता है क्या अंतर है? सरकार देना चाहती है और सामान्य व्यापारी लेना चाहता है, पर दोनों अंधेरे वाले कमरे में। गवर्नमेंट देने के लिए भी विज्ञापन करेगी क्या? यस और नो? गवर्नमेंट जो एडवर्टीजमेंट करती है वो उस लेवल पर करती है कि हमारे तक पहुंचती नहीं है। अगर आपकी सर्विस है या ट्रेडिंग है तो पच्चीस लाख रुपए तक का लोन बिना किसी कोलेटरल सिक्योरिटी के आपको मिल सकता है, बशर्ते आपको ये पता हो कि डॉक्यूमेंटेशन क्या है और प्रोसेस क्या है और जाना कहाँ है। वो भी पैसे लिए बैठे हैं कि ले जाओ, क्योंकि कई बार अगर सेटिंग अच्छी है तो कुछ काम माइनर कमीशन पर भी हो जाता है। MSME के असिस्टेंट डिप्टी डायरेक्टर और डिप्टी डायरेक्टर कितनी बार मुझे कॉल करके पर्सनली बोलते हैं, यार माहेश्वरी जी लोन उठवाओ ना, जबकि जिसको जरूरत है वो बेचारा धक्के खाकर वहां पहुंच भी नहीं पा रहा है। पच्चीस लाख रुपए तक का लोन हर उस व्यक्ति को मिल सकता है जो सोशल ऑर्गेनाइजेशन चला रहा है, फर्म चला रहा है, कंपनी चला रहा है, ट्रेडिंग कर रहा है, सर्विस प्रोवाइडर है। पच्चीस लाख रुपए तक का लोन और दो करोड़ तक का लोन मैन्युफैक्चरिंग सेटअप के लिए मिल सकता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से। अब दिक्कत क्या है कि हमें पता ही नहीं हमें प्रोजेक्ट प्लानिंग करनी कैसे है। दूसरा, स्मॉल स्केल business ओनर की सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या है? उसके पास जो व्हाइट की कैपिटल या सेल है वो कम है और ब्लैक की ज्यादा है। फॉर एग्जाम्पल आपके business में पांच करोड़ का टर्नओवर है, पर व्हाइट में आपकी बुक्स जो बताती हैं वो पचास लाख का है। तो आपको कोई लोन ऑफर करेगा तो किसके आधार पर करेगा? जो बुक्स बताती हैं वो कहेंगे दस लाख का लोन मिल जाएगा। जो व्यक्ति करोड़ों का business कर रहा है वो कह रहा है दस लाख से मेरा कुछ नहीं होना, मुझे लोन चाहिए ही नहीं, क्योंकि उसकी फाइनेंशियल वैल्यू जो है वो पचास लाख तक की लिमिटेशन है, उसके हिसाब से दस लाख का लोन मिलेगा। तो जो लोग अपनी फाइनेंशियल पावर को बढ़ाते हैं वो अपने business को सिस्टमेटिक तरीके से करते हैं, और सिस्टमेटिक करने का मतलब ये है कि अपने कंप्लायंसेस को पूरा करते हुए business को नेक्स्ट लेवल लेकर जाना। Shop establishment certificate, manufacturing certificate, licence और जीएसटी पैन आजकल तो मैंडेटरी है, लेकिन आज भी बहुत सारे लोग बीस लाख से कम का business कर रहे हैं ना, कहते हैं जीएसटी नंबर की मुझे क्या जरूरत, मैंने तो बीस लाख से कम है तो, लेकिन उसको पता ही नहीं है कि जितनी भी परचेज वो कर रहा है उसमें जीएसटी लग के उसको मिल रहा है, उसका बेनिफिट नहीं मिल रहा। बस वो तो सोच रहा है बीस लाख के दायरे में मैं हूं, मुझे क्या फायदा जीएसटी नंबर लेके। तो अट्ठारह परसेंट वो हर बार एक्स्ट्रा भरता ही जा रहा है अपनी तरफ से, जिसका क्लेम भी नहीं कर पा रहे हो। तो GST number, PAN number, required licence if any, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार कुछ लोग ऐसे business में होते हैं जहां पर एक स्पेसिफाइड लाइसेंस चाहिए होता है और वो लाइसेंस की वैल्यू पांच सौ रुपए से लेके पंद्रह सौ, दो हजार, पच्चीस सौ, तीन हजार रुपए होती है सरकारी, लेकिन वो नहीं लेता, जिसकी वजह से उसको लाखों रुपए रिश्वत के रूप में देने पड़ जाते हैं बाद में उस पांच सौ रुपए के लाइसेंस के लिए। मैं एक रियल एग्जांपल बताता हूं। व्हाइट हैंगर का शोरूम हमारे शोरूम से लाइन में आगे खुला है, करीब करीब आ, हमारे शोरूम से चार गुना साइज का शोरूम है, आ, फोर फ्लोर तक बना हुआ है, कम से कम उसमें पांच करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट लगा हुआ है। रेडीमेड एंड एथनिक वियर्स का शोरूम है और उनका शोरूम इनोग्रेट हुआ, नेक्स्ट डे एमसीडी वाले आए, शटर डाउन किया और सील लगा दिया। क्यों लगा दिया? क्योंकि उनके पास Shop Establishment Certificate नहीं था, जो केवल पंद्रह सौ रुपए सरकारी फीस पर मिलता है, और पांच लाख रुपए रिश्वत देके उन्होंने जैसे तैसे करके सर्टिफिकेट बनवा के बाद में दोबारा से अपने स्टोर को ओपन किया। सोचो उस व्यापारी के बारे में जिसने पांच करोड़ रुपए इंफ्रास्ट्रक्चर पे लगाए हैं, जिसका बीस लाख रुपए महीने का रेंट है, उसका शोरूम एक दिन के लिए भी अगर क्लोज हो जाए ना तो कितने लाख रुपए का उसको लॉस हुआ है। जिसके पास पचास इंप्लॉय वहां पर हमेशा अवेलेबल रहते हैं, उसकी कॉस्ट कितनी बड़ी है, लेकिन पंद्रह सौ रुपए की या तो जानकारी ना होने की वजह से, या ये सोचकर कि यार क्या होने वाला है इंडिया में तो कुछ होता ही नहीं है, तो या तो चीजें आप सस्ते में खरीदेंगे या उस चीजों उन्हीं चीजों को खरीदने के लिए आप प्रीमियम पे करेंगे। चॉइस इज योर्स, आपके ऊपर निर्भर करता है। तो उसके बाद में बैंक करंट अकाउंट, कुछ लोग जो सोल प्रोप्राइटरशिप कर रहे हैं वो पेमेंट ट्रांजैक्शन कर भी रहे हैं तो अपने सेविंग अकाउंट में लेते जा रहे हैं पैसा, सोचते हैं कि जीएसटी लगेगा नहीं, व्हाइट में होगा नहीं, लेकिन उसको ये नहीं पता कि दोनों का पैन नंबर ही कॉमन है। आप सोच रहे हैं कि फर्म में पैसा लूंगा तो अठारह परसेंट जीएसटी लेना पड़ेगा, छोड़ यार मेरे सेविंग अकाउंट में डाल दे, बाद में बंद कर दूंगा। आप कभी बंद कर दो, गवर्नमेंट जब चाहे आपकी गर्दन कहीं से भी दबोच सकती है। और हर वो बात बता रहा हूं जिसका प्रैक्टिकल मैं कर चुका हूं, कोई भी ऐसी बात नहीं है जो मैंने जिसका प्रीमियम पे ना किया हो। कहते हैं ना कि बड़े बुजुर्ग का सानिध्य इसलिए रखना चाहिए क्योंकि उनको ये पता है कि भविष्य में क्या प्रॉब्लम आ सकती है। हरियाणा में कहते हैं जो जाट लोग हैं ना, उनमें अगर कोई यंग लड़का बड़ा तेज हो, हेलो, हाँ जी। तो जो यंग लड़का अगर बड़ा तेज हो ना, तो पता क्या कहते हैं, भाई वो घना तेज है, इसने बूढ़ों की चिलम भर रखी है। मतलब पता क्या है कि जहां बड़े बुजुर्ग बैठते हैं ना, जहां बड़े बुजुर्ग चौपाल में बैठ के हुक्का पीते हैं, ये रेगुलर उनकी चिलम भरता है, उनकी सारी बातें सुन रखी हैं इसने, इसलिए इतना अनुभवी है। तो कई बातें ना मतलब आध्यात्मिक तरीके से होंगी, ट्रेडिशनल तरीके से होंगी, वो बातें भी बहुत अच्छी लर्निंग हमें दे सकती हैं, बशर्ते उस लर्निंग को ग्रैब करने के बाद हम इंप्लीमेंट कर लें। और मैं जितनी भी बात बता रहा हूं सब में मेरे पैसे लगे हुए हैं, एक एक बात मुझे बहुत महंगी महंगी पड़ी हुई है, कोई भी चीज सस्ती मैं आपको बता नहीं रहा हूं, क्योंकि सीख ठोकर खाने के बाद ही, ठोकर खाने के बाद ही, ठोकर खाने के बाद फिर दोबारा उठना पड़ता है, सीखते हैं। फाइन। तो ये सर्टिफिकेशंस होने चाहिए हर व्यक्ति के, हर business के लिए, हर प्रोफेशन के लिए अलग अलग सर्टिफिकेशन है, वो आपके पास होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि आप सब चीजों को सही तरीके से समय अनुसार भी कर लेना तो भी आप लाखों रुपए बचा सकते हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल दे देता हूं। आपने बिना ये सोचे कि मेरा ब्रांड रजिस्टर्ड है या नहीं, आपने सिर्फ एक लाख रुपए के डब्बे छपवा लिए। मैं बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में बताऊंगा, समझ में आएगा। फाइन। कोई ऑर्गेनाइजेशन हो तो कहेंगे हमें डब्बों का क्या करना, कहीं साहब तो कहेंगे डब्बों का हमारा क्या काम। कोई बात नहीं, आपने अपने बोर्ड, बैनर, कैटलॉग, ब्रोशर्स ये तो छपवा लिए। कोई दूसरी ऑर्गेनाइजेशन आई, जैसी आप फेमस हुए उसने कहा यार ये तो हमारा ब्रांड है, उसने ऑब्जेक्शन से आपके पास एक नोटिस भेज दिया। अग्रवाल साहब ने नोटिस पढ़ा, वो भाई साहब तो पांच लाख रुपए देने पड़ेंगे, एक काम करो या तो पांच लाख दे दो या ब्रांड चेंज कर लो। वैसे पांच लाख पड़ेंगे, सात लाख दो हम भी तो लेंगे, तो वो सात लाख पड़े, इससे अच्छा तो ब्रांड चेंज कर लो। आपको लगा यार चार लाख का तो मटेरियल ही छपवा लिया मैंने। तो ये भी एक प्रॉब्लम है, और मैं प्रॉब्लम को, मैं कोई ऐसी बात नहीं कहूंगा इसका प्रैक्टिकल नहीं किया मैंने। आज किसी भी business को शुरू करने से पहले सबसे पहले हम लीगल कंप्लायंसेस करते हैं, सबसे पहले ब्रांड चेक करते हैं अवेलेबल है या नहीं, उसको रजिस्टर्ड करते हैं, रजिस्टर्ड करने के बाद सारा प्रोसेस करते हैं, फिर business में आते हैं। हिंदुस्तान में प्रॉब्लम क्या है, पहले सब कुछ कर लेते हैं, बाद में business में लीगल कंप्लायंसेस पर आते हैं और पता लगता है वो बहुत महंगे पड़ने वाले हैं। नेक्स्ट, business का कोई भी टाइप हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किस इंडस्ट्री में हैं, किस business में हैं। तो टाइप ऑफ वर्क क्या है, कई बार क्या होता है बहुत सारे लोग ना जो business कर रहे हैं उसमें एक टाइप का business कर रहे हैं, लेकिन जैसे जैसे एक्सपेंशन होता जाएगा आप मल्टीपल टाइप के बिजनेसेस में आ जाएंगे। रिलायंस जब शुरू हुआ था तो ये नहीं है कि वो मल्टीपल business से शुरू हुआ था, कोई ना कोई एक व्यापार होगा ना, फिर एक व्यापार से दो व्यापार, दो से तीन, तीन से चार, चार से पांच। आपका business का टाइप या वर्क कुछ भी हो, रिटेल करते हैं, होलसेल करते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं या कमीशन बेसिस पर करते हैं, यही टाइप होते हैं। और कोई फर्क नहीं पड़ता कि वर्तमान में आप किस टाइप का business कर रहे हैं। हो सकता है भविष्य में आप में से हर व्यक्ति कुछ ना कुछ चीज इंपोर्ट करना शुरू कर दे, हो सकता है आप में से कुछ लोग एक्सपोर्ट करना शुरू कर दें। सर्विस इंडस्ट्री वाले सोचेंगे हम कैसे करेंगे इंपोर्ट एक्सपोर्ट। फॉर एग्जांपल एक फॉरेन कंट्री का आपको क्लाइंट मिला, उसने कहा कि ये वॉइस ओवर रिकॉर्ड करके हमें आप यूएस भेजिए, तो आप अपनी सर्विसेज को एक्सपोर्ट कर रहे हैं। फाइन। अगर आपकी कंपनी का नाम पहले से ही है एबीसी ओवरसीज, दैट्स मीन्स सबको पता ही कंपनी, चाहे लाइसेंस ना हो आपके पास, इंपोर्ट एक्सपोर्ट तो करते होंगे। और इंपोर्ट एक्सपोर्ट लाइसेंस लेना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इतना ईजी किया हुआ है, Gov dot in site पर जाओ, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए अप्लाई करो, पंद्रह सौ रुपये उनकी fees, Aadhaar card, PAN card, general documentation दो और पहले ही दिन से इंपोर्ट एक्सपोर्ट कंपनी बन जाओ। जरूरी थोड़ी कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट करेंगे तभी कंपनी बनेगी। मेरी कंपनी ज्ञान ओवरसीज 2001 से इंपोर्ट एक्सपोर्ट कंपनी है, लेकिन इंपोर्ट एक्सपोर्ट शुरू किया मैंने 2012 में। लेकिन जिसने भी सर्च किया होगा कि यार 12-13 साल पुरानी कंपनी इंपोर्ट एक्सपोर्ट में, क्योंकि उस समय का लाइसेंस मेरे पास है। समझ रहे हैं बात को? अगर मैं आज अपनी कंपनी में नई कंपनी बना के नया लाइसेंस लेता हूं तो जो बायर है जब वो सर्च करेगा कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड जो है ये भी नई कंपनी, क्रेडिबिलिटी कितनी स्ट्रांग है या नहीं। लेकिन जब मैंने पहली बार एक्सपोर्ट किया तो पहली बार ही मेरी कंपनी के पीछे बैकअप में 11-12 साल का एक्सपीरियंस था कि 12 साल से कंपनी एक्सपोर्ट में है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट लाइसेंस का 12 साल पुराना है। मैंने अपने business एक्सपीरियंस के आधार पर आपके लिए डेवलप किया है कोर्स, और वो है R.O.P.E, result oriented programme for entrepreneur. इसका नेक्स्ट ट्रेनिंग प्रोग्राम कब, कहां, किस शहर में है, इसकी जानकारी के लिए बोर्ड पर दिए हुए नंबर पर अभी कॉल करें। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं कि रोप है तो होप है। केवल प्रॉफिट कमाना ही एक व्यापार का उद्देश्य नहीं होता। जब तक आपके business का एक प्लान एक्सपेंशन के लिए नहीं बनेगा तब तक आप नेक्स्ट लेवल हासिल नहीं करेंगे। वो कैसे करना है उसकी जानकारी के लिए आप अभी कॉल करें और प्रोग्राम अटेंड करें और आप अपने business को नेक्स्ट लेवल तक लेकर जाएं और आने वाली जनरेशन को एक ऐसा business दें कि आपकी जनरेशन भी कहे कि वाह, हमारे पूर्वजों ने कितना तगड़ा business बना के हमें दिया है। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।